दोस्तो कैसे आप, उमीद करती हूं आप और आपकी चाहने वाले खुश होंगे, आपके जीवन को और सुखी और मंगल मैं बनाने की भावना के साथ, आज मैं आपके सामने उपस्तत हूं, एक साधारन और शक्ति शाली उपाये लेकर. दोस्तों इस विधी द्वारा आप किसी भी व्यक्ती को सम्मोहित करके अपने वश में कर सकते हैं यदि कोई महिला है जिसको आप पसंद करते हैं या कोई लड़की जिसे आप अपना दिल दे बैठे हैं या कोई अपना जो रूठ गया हो इस विधी द्वारा आप उसे अपने जीवन मिला सकते हैं, प्रेमरस घोल सकते हैं, तो चलिए आपको बताती हूँ कि वो कौन सा उपाय है, जिससे आप दुनिया के किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं और उससे अपना मन चाहा काम करवा सकते हैं, दोस्तों मैं विधी बताने से पहले एक मुख्य बात आपको बता दूं कि जब भी आप इस विधी का प्रेयोग करें, तो इस बात का खासतोर पर ध्यार रखें कि आपके आसपास कोई और नहों, आप उस समय बिल्कुल अकेले हों, क्योंकि अगर आप अकेले में इस विधी का को या किसी भी लड़की को अपने वश में कर सकते हैं, अपने वशिभूत कर सकते हैं, दोस्तों आज का जो उपाए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, वो है नाभी से जुड़ा हुआ, तो जरा सोचिए, क्या इससे आसान कोई टोटका हो सकता है, नाभी को सिर्फ चूने से हम दुनिया के किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं, और उससे अपनी हर बात मनवा सकते हैं, अपना मन चाहा हर कारे करवा सकते हैं, और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इसे अपने बिस्तर पर लेटे-लेटे ही करना है, लेटने के बाद आपको उस व्यक की तरजनी उंगली